Good evening everyone, audio video clear है आप लोगों तक? हाँ जी, गुड इवनिंग गामी जी। तो सर ARUNACHAL PRADESH CURRENT AFFAIRS चल रहा है अपना NOVEMBER का। कल से वैसे ही आपकी विंटर वेकेशंस अनाउंस हो चुकी हैं, तो वेकेशन से पहले की आखिरी क्लास है आपकी। उसके बाद अपना वेकेशंस एंजॉय करिए, फिर जब क्रिसमस हो जाए, न्यू ईयर हो जाए, फिर उसके बाद हम सर वापस फिर से मिलेंगे, वापस से जो अपनी गाड़ी चल रही थी ARUNACHAL PRADESH CURRENT AFFAIRS की और उसके अलावा एक्स्ट्रा टॉपिक्स की, उसको हम जारी रखेंगे। ठीक है जी। तो बिंदास छुट्टी सेलिब्रेट करनी है, लेकिन अब जो जो भी क्लास आ गए हैं भूले भटके, या गामी जी हैं या चेलसा जी हैं या बाकी लोग हैं, वो देखा रेगुलर ही आ रहे हैं, तो आज की क्लास और कर लीजिए, ठीक है। चलो जी, तो पहले आगे बढ़े उससे पहले पिछले कुछ क्वेश्चंस रिवाइज कर लेते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर 15, ये U D I S E plus, U D I S E plus ये किसने रिलीज करा? नीति आयोग, एजुकेशन मिनिस्ट्री, प्रथम एनजीओ या फिर टीच फॉर इंडिया? बिल्कुल सर, करेक्ट आंसर क्या है? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, ठीक है। मनगढ़ धाम, मनगढ़ धाम अभी रिसेंटली प्रधानमंत्री में, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उसे नेशनल मॉन्यूमेंट डिक्लेयर किया है। तो ये किस स्टेट में आपका? एमपी, कर्नाटका, राजस्थान या हिमाचल? मनगढ़ धाम पढ़ा था ना सर, याद करिए, राजस्थान में डिक्लेयर करा उसे, ठीक है। ओके, तो लास्ट क्लास में if you could remember twenty six question sir हमने कर लिए थे। कितने कर लिए थे सर? 26 क्वेश्चन। ये प्रवास भारती दिवस और ये आपका ये जो रिपोर्ट थी द एडेप्टेशन गैप रिपोर्ट, बताइए कौन रिलीज करता है ये एडेप्टेशन गैप रिपोर्ट? इसकी बात करी थी हमने पिछली क्लास में। IUCN, UNEP, world bank या WEF? एडेप्टेशन गैप रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है?
बिल्कुल सर, ये क्वेश्चन बहुत खास है, एग्जाम में आने के चांसेस हैं, ठीक है। तो कौन रिलीज करता है? यूएनईपी, याद रखिएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 26 तक हमने डिस्कस कर लिया था, उसके आगे आज कंटिन्यू करेंगे। Question number 27, recently Abok cluster has become the first cluster to be completed under the Shyama Prasad Mukherjee Rurban Mission. It is in which of the following states? Nagaland, Manipur, Arunachal Pradesh या मिजोरम? एबॉक क्लस्टर आपको कहाँ पर मिलेगा? Has become the first cluster to be completed under the Shyama Prasad Mukherjee Rurban Mission. ठीक है, तो यहाँ से हम लोग, अ, ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन के बारे में पढ़ेंगे। वैसे रूर्बन वर्ड जो है दो वर्ड्स का कंपोजिशन है आपका, रूरल प्लस अर्बन, ठीक है। तो इसके बारे में देखेंगे ये मिशन है क्या। वैसे एक बार और मुझे याद है किसी मंथ में इस मिशन के बारे में हमने डिस्कस किया था, लेकिन वो थोड़े महीने पुरानी बात हो चुकी है, तो एक बार फिर से इसको रिकॉल करेंगे, ठीक है। तो पहले तो एबॉक क्लस्टर देख लेते हैं। एबॉक क्लस्टर सर आपको कहाँ पर मिलेगा? मिजोरम में मिलेगा, ठीक है। ये आपको कहाँ पर मिलेगा? मिजोरम में मिलेगा। अब ये, अ, स्कीम है क्या? अ, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन, ये सबसे इसमें पहली चीज जो कोई भी स्कीम आती है, कोई भी मिशन पढ़ो, कोई भी स्कीम पढ़ो, तो उसमें दो चीजें सबसे पहले आपको देखनी है। एक तो कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर वो मिशन या स्कीम चल रही है, तो जो रूर्बन मिशन आपका चल रहा है वो किस मिनिस्ट्री के चन-, अंडर चल रहा है? Ministry of rural development. 2016 में ये स्टार्ट हुआ था, ठीक है। अब इस स्कीम की ऑडियंस देखो या फिर पर्पस देखो, इसका अच-, अ, ऑब्जेक्टिव क्या है? To deliver integrated project based infrastructure in the rural areas, which will also include development of economic activities and skill development. ठीक है, तो रूरल एरियाज में डेवलपमेंट का काम है। एक तरीके से इनका पर्पस क्या है, रूरल मतलब कुछ ऐसे एरियाज होते हैं, देखो कुछ एरियाज को तो हम रूरल एरियाज कहते हैं, कुछ एरियाज को अर्बन एरियाज में कैटेगराइज कर देते हैं, लेकिन कुछ बीच के एरिया होते हैं जो कुछ प्रॉपर्टीज रूरल एरियाज की भी शो करते हैं, कुछ अर्बन एरियाज की भी शो करते हैं, या मतलब बीच का एरिया, रूरल और अर्बन के बीच का एरिया। तो ऐसे सिटीज के बारे में बड़ी दिक्कत रहती है कि यहाँ रूरल के हिसाब से डेवलपमेंट करें या अर्बन के हिसाब से डेवलपमेंट करें, तो इनको कैटेगराइज करके एक अलग कैटेगरी बना दी हमने रूरबन, ठीक है। तो उनको एक अलग तरीके से, अ, डेवलप किया जाएगा और जो भी रूरल और अर्बन के बीच में जो ब्रिज है, जो गैप है, उसको प्रॉपर फुलफिल किया जाएगा, ठीक है।
Aimed at provision of urban amenities and livelihood opportunities in rural areas to bridge the rural urban divide, thereby reducing the migration from rural to urban areas. ठीक है, तो ये इसका पर्पस है। मतलब ऐसे कुछ एरियाज हैं जब मान लो रू-, अ, मतलब कुछ, अ, सेमी अर्बन है लेकिन पूरी तरह से अर्बनाइज नहीं हुए हैं, कुछ प्रॉपर्टीज अभी भी इनमें रूरल जैसी हैं, तो इस एरियाज में हम क्या कर सकते हैं, अर्बन प्रॉपर्टीज को और अच्छे से प्रोवाइड कर सकते हैं ताकि यहाँ के लोगों का माइग्रेशन यहाँ पर हम रोक सकें, ताकि अर्बन एरिया में बर्डन आपका कम पड़े। ठीक है, तो ये आपका श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन काम करता है। पहले भी 2003 में भी एक मिशन चला था, पूरा मिशन पूरा नाम से था provision of urban amenities to rural areas. ठीक है, इससे पहले ये चलता था provision of urban amenities to rural areas. अब इसको बंद करके हमने क्या स्टार्ट कर दिया, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। ऑलराइट, तो दैट इज योर, ये एबॉक क्लस्टर अभी आपका कहाँ पर है, मिजोरम में, है ना। तो यहाँ से एक हमने इंपॉर्टेंट मिशन के बारे में पढ़ा, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन। अब इसमें जो एरियाज है उनको हम क्या कहते हैं, क्लस्टर्स कहते हैं। ठीक है, उनको क्या कहते हैं, क्लस्टर्स कहते हैं। तो दो तरीके के क्लस्टर्स हैं, एक हो गए नॉन ट्राइबल, एक हो गए ट्राइबल। ठीक है, दो तरीके से आप उनको डिवाइड कर सकते हो। तो ट्राइबल में अलग तरीके से काम चलेगा और नॉन ट्राइबल में अलग तरीके से काम चलेगा। ठीक है, Rural areas prefer to a cluster of 15 to 20 villages having about 30 to 40 lakh, uh, populations. ठीक है, चलिए तो नेक्स्ट हम बात करते हैं question number 28। Recently which of the following organizations has released the fourth edition of Innovations for You coffee table book? बताइए sir, which of the following organizations has released the fourth edition of Innovations for You cable coffee table book? ISRO, CSIR, NITI Aayog या IISc बेंगलुरु? लगाइए सर तुक्का, क्या लगाएंगे इसमें?
सी आंसर लग रहा है सर, कुछ नहीं तो नीति आयोग तो अपना है, है ना, कुछ ना समझ में आए तो अपना नीति आयोग तो है। वैसे भी इनोवेशंस की सर कुछ बात हो रही तो इनोवेशन का मतलब ज़्यादातर जो अटल इनोवेशन मिशन से अगर कुछ लिंक कर लिया हमने तो हम कहाँ पहुँच जाते हैं सर, नीति आयोग पहुँच जाते हैं, ठीक है। तो तुक्का लगा देते हैं सर नीति आयोग, देखें सही जाता है कि नहीं जाता है। तो नीति आयोग पे तुक्का लगाने वाले कितने हैं साथ में? चलो गुड इवनिंग उपांग जी। वेल वेल वेल, तुक्का सही बैठ गया, करेक्ट आंसर इज नीति आयोग। तो जो इनोवेशंस फॉर यू, ये आपका किसका पार्ट है? अटल इनोवेशन मिशन का पार्ट है। और अटल इनोवेशन मिशन कौन चला रहा है? नीति आयोग चला रहा है, ठीक है सर। कौन चला रहा है? नीति आयोग चला रहा है। तो ये इनोवेशंस फॉर यू है क्या सर? ये किताब है जिसमें 70 एग्रीकल-, एग टेक स्टार्टअप्स है, यानी एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड स्टार्टअप्स की पूरी कंपाइलेशन है, है ना। तो इसी की बात हो रही थी इनोवेशंस फॉर यू। ये क्या है? किताब है। Moving to the next question, question number 29। Purple Fest celebrating diversity will be organized in January 2023 in which of the following states? Kerala, Assam, Goa, Meghalaya. बताइए। Purple Fest celebrating diversity will be organized in January 2023 in which of the following states? Kerala, Assam, Goa, Meghalaya. चलो भाई खाता खुलने स्टार्ट हो गए। 29 उम्मीदें बन जाएगा। पर्पल फेस्ट कहाँ का है सर? गोवा का है, ठीक है। कहाँ का है ये फेस्ट? गोवा का है। Question number 30, a new endemic species. Endemic का मतलब होता है belonging to a local area. अगर कोई चीज एंडेमिक है तो यानी वो किसी एक स्पेसिफिक लोकल एरिया में ही पाई जाती है, ठीक है, वो किसी एक स्पेसिफिक लोकल एरिया में ही पाई जाती है, तो ये मतलब होता है एंडेमिक। एक वर्ड होता है पैंडेमिक। पैंडेमिक से तो सर आप बखूबी भली भांति परिचित होंगे पैंडेमिक वर्ड से। पैंडेमिक क्या होता है सर? मतलब throughout the world, globally जो चीज हर जगह मिले वो क्या है? पैंडेमिक। और जो किसी एक लोकल एरिया में ही पाई जाए कोई चीज वो क्या कहलाती है? एंडेमिक। तो एक एंडेमिक स्पीशी है अपिस करिंजोंदियन। अपिस करिंजोंदियन वो इंडिया के वेस्टर्न घाट्स में डिस्कवर की गई है। तो ये किसकी स्पीशी है अपिस करिंजोंदियन? हनी बी है, बटरफ्लाई है, स्नेक है या फ्रॉग है? बताइए सर, अपिस करिंजोंदियन क्या है? हनी बी है, बटरफ्लाई है, स्नेक है, फ्रॉग है। पीसीएस और यूपीएससी इस तरह के क्वेश्चंस जनरली ज्यादा पूछती है स्पीशीज से रिलेटेड।
अमीना जी कह रहे हैं हनी है, गामी जी और म्यो भी कह रहे हैं हनी है। हाँ जी, बाकी लोग बताइए। हनी पक्का? बिल्कुल sir, correct answer is honey. Honey bee की स्पीशीज अभी ये वेस्टर्न घाट्स में डिस्कवर की गई है। आईयूसीएन के हिसाब से देखेंगे तो ये एंडेंजर्ड या डें-, अ, या वल्नरेबल कैटेगरी में नहीं है, ये नियर थ्रेटेंड कैटेगरी में है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 31 पे आ जाइए। The foundation stone of the world's first Vedic clock, clock was laid in which of the following cities? अभी किसी एक सिटी, अ, सिटी में वैदिक क्लॉक लगाई जा रही है, तो कौन सा सिटी है? वाराणसी है, हरिद्वार है, उज्जैन है, जयपुर है। बताइए sir, the foundation stone of the world first Vedic clock was laid in which of the following cities? Varanasi, Haridwar, Ujjain या फिर जयपुर? बताइए सर। चलो, ये एमपी गवर्नमेंट का प्लान है, उज्जैन, ठीक है। Ujjain is a city in Madhya Pradesh, ठीक है। तो वहाँ पर एक वैदिक क्लॉक लगाई जाएगी। वैदिक क्लॉक कहने का मतलब है जैसे अपन, अ, जो अपना, अ, इंटरनेशनली स्टैंडर्ड क्लॉक चलती है उसमें यहाँ 12 बजते हैं, 1 बजते हैं, 2 बजते हैं, 3 बजते हैं। यहाँ पर वैदिक काल के हिसाब से टाइम चलेगा, जैसे आदित्य, ब्रह्मा, अश्विनो, त्रिगुणा, चतुर्वेदा, पंचप्राणा, ष-, षड्रसा, सप्तर्षि, ठीक है, इस तरह से। तो वही टाइमिंग्स को यहाँ वैदिक हिसाब से दिखाया जाएगा, तो इसको कहेंगे हम वैदिक क्लॉक, ठीक है। तो जो वैदिक कैलकुलेशन है उस, और ये जो टाइम्स होते हैं, जो टाइम लाइंस होती हैं, इनको क्या कहते हैं अ, वैदिक कल्चर में, अ, संस्कृत में इन्हें कहते हैं मुहूर्त, ठीक है, इसको कहते हैं मुहूर्त।
बाकी जैसे वैदिक हिंदू पंचांग मतलब कैलेंडर, हिंदू कैलेंडर्स होते हैं, प्लानिटरी पोजीशंस, मुहूर्त, एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस, प्रेडिक्शंस, ये सारी भी चीज़ें इसके साथ एक पूरी ऐप होगी, उसमें ये सारी चीज़ें भी प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। ये कौन कर रहा है? मध्य प्रदेश गवर्नमेंट कर रही है। कि, किस शहर में लग रही है वैदिक क्लॉक? ये लग रही है सर आपका उज्जैन में, ठीक है। हाँ, संस्कृति वाला क्लॉक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number thirty two. Tokhu Emong, a post harvest festival is celebrated in which of the following states? Mizoram, Nagaland, Manipur, Arunachal. बताइए। देखो जो भी आपके NORTHEAST के भी स्पेसिफिक CURRENT AFFAIRS होंगे वो भी इसी में कोशिश रहती है कवर अप करवा दिए जाए, ठीक है। अच्छा, फेसबुक पोस्ट में देखा था, चलो फेसबुक चलाने का आपको फायदा हो गया, बहुत मुबारक हो उपांग जी। Tokhu Emong, a post harvest festival is celebrated in which of the following states? Mizoram, Nagaland, Manipur, Arunachal. हाँ जी, तोखू इमोंग कहाँ का फेस्टिवल है? पोस्ट हार्वेस्ट फेस्टिवल है ये। ये है सर आपका नागालैंड का, ठीक है। तो वहाँ की जो वोखा डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर ये सेलिब्रेट किया जाता है हर साल। कब सेलिब्रेट होता है? सेवेंथ ऑफ NOVEMBER को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। तोखू का मतलब क्या होता है? Moving from house to house, collecting tokens and gifts, ठीक है। तो ये तोखू का मतलब होता है। और इमोंग का मतलब होता है put a halt for the appointed time. तो डांस होता है, फीस्ट होता है, फन होता है, कम्युनिटी सॉन्ग्स होते हैं, मतलब जो भी एक हमारे रिच कल्चरल प्रोग्राम्स में जो भी जनरली हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, डांस करते हैं, है ना, अपना कल्चर सॉन्ग होता है, उस तरह से वही सारी चीज़ें यहाँ पर आपको तोखू इमोंग में देखने को मिलेंगी। बस इतना ध्यान रखना, Tokhu Emong is related with Nagaland, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं पूछेगा, है ना। ऐसा नहीं कहेगा कि तोखू इमोंग का कोई बढ़िया सा गाना सुनाओ, उतना डिटेल में नहीं आना है, ठीक है सर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, question number thirty three. Recently which of the following ministries has notified the National Bioenergy Program for the period from financial year 2021 to financial year 2025 से 26? मतलब ये बताना नेशनल बायो एनर्जी प्रोग्राम कौन सी मिनिस्ट्री चला रही है, केमिकल की, पेट्रोलियम की, न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी या मोएफिक की। अगर आपकी जगह मैं होता एक तो ये डायरेक्ट क्रॉस कर देता, केमिकल फर्टिलाइजर से बायो एनर्जी का क्या लेना देना है, ठीक है। तुक्का लगाइए, मोस्ट प्रोबेबल आंसर होगा जहां तक ये हम वही लगेगा आपका तुक्का, ठीक है। बताइए क्या लगाना पसंद करेंगे तुक्के में?
वेल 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 बिल्कुल sir, ministry of new and renewable energy, ठीक है। बायो एनर्जी प्रोग्राम कौन सी मिनिस्ट्री चला रही है? Ministry of new and renewable energy. Bio energy programme में कई और भी छोटी छोटी स्कीम्स होंगी। It is compose of the following sub schemes. क्या क्या होगा सर इसमें? बायो एनर्जी का मतलब क्या है? जो भी हमारा बायोलॉजिकल थिंग्स हैं उससे जो हम एनर्जी जनरेट करते हैं। जैसे एक है आपका waste to energy programme. Waste जैसे आप मान लो घर में कुछ भी हमारे कचरा निकलता है, ठीक है, तो उस वेस्ट को भी हम एनर्जी में कन्वर्ट कर लेते हैं। जैसे अभी रिसेंटली में प्रधानमंत्री की मन की बात हुई थी तो उन्होंने एक हैदराबाद या फिर साउथ में किसी जगह का एक एग्जाम्पल दिया था, या शायद कर्नाटका का एग्जाम्पल दिया था कि वहाँ पर जो आपकी एक फैक्ट्री है, जो लोकेशन है, वो लोग वहाँ से निकलने वाले वेस्ट को ही यूटिलाइज करके उससे एनर्जी जनरेट कर रहे हैं, ठीक है। वेस्ट मतलब जो भी आपका मान लो कचरा वगैरह है, इंडस्ट्रियल वेस्ट है, एग्रीकल्चर वेस्ट है, उससे एनर्जी प्लांट्स बना रहे हैं। जैसे दिल्ली में भी आपने सुना होगा कूड़े का पहाड़ है पूरा, तो जो भी दिल्ली गवर्नमेंट से पूछा गया था तो उन्होंने भी इसी तरह के कुछ आइडियाज दिए हैं कि यहाँ पर हमें पास में एक प्लांट लगाना पड़ेगा, तो इस वेस्ट को हम किस में कन्वर्ट करेंगे, एनर्जी में कन्वर्ट करेंगे, तभी इस वेस्ट को साफ भी कर पाएंगे। तो ये जो वेस्ट टू एनर्जी प्रोग्राम है इसी के लिए बनाया गया ताकि जो भी आपका वेस्ट हो उसको आप किस में कन्वर्ट कर दो, एनर्जी में कन्वर्ट कर दो, ठीक है। उसके लिए आप बायोगैस प्लांट लगा दो, बायो सीएनजी में कन्वर्ट कर दो और अलग-अलग तरीके के पावर प्लांट आप बना सकते हो, ठीक है। तो एक बॉडी है Indian renewable energy development agency, IREDA, Indian renewable energy development agency, ये बॉडी इस पूरे प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करेगी। Next is also biomass programme. Biomass में क्या होगा, आप बायोमास में होगा आपका manufacturing of briquettes and pellets and promotion of biomass, मतलब छोटी छोटी गोलियां बनेंगी बायोमास की। बायोमास आपका जो भी बायोलॉजिकल वेस्ट होता है ना, उससे बनने वाली जो चीज होती है वो क्या होती है, बायोमास। उसकी छोटी छोटी पैलेट्स मतलब गोलियां बनाई जाएंगी ताकि कहीं पर भी वो गोलियां आप बर्न करो उससे आप एनर्जी जनरेट कर पाओ, ठीक है। For use in power generation and non bagasse based power generation programme. एक है बायोगैस प्रोग्राम, मतलब इसमें बायोगैस को प्रमोट करने की बात करी गई है। बायोगैस कैसे बनती है, जैसे आपने मत, मतलब एक गड्ढा करा, जितना भी एग्रीकल्चर वेस्ट था सब यहाँ इकट्ठा कर दिया, कुछ दिन बाद इस वेस्ट से एक गैस निकलेगी और वही गैस क्या कहलाती है, बायोगैस। तो रूरल एरियाज में बायोगैस प्रमोट करने की भी बात इस प्रोग्राम में कही गई है, नेशनल बायो एनर्जी प्रोग्राम, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं, जैसे वेस्ट टू एनर्जी प्रोग्राम देखा हमने, बायोमास प्रोग्राम देखा और बायोगैस प्रोग्राम देखा, ठीक है। तो ये सब किसका पार्ट है सर, ये सब पार्ट है आपका नेशनल बायो एनर्जी प्रोग्राम के। Is that clear और नॉट? अगर क्लियर है तो please give me a thumbs up. हाँ जी सर, यहाँ तक सब क्लियर है तो please give me a thumbs up.
ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। Question number 34, which of the following has become the first state in India to launch uniform gold prices based on the bank rate? Gujarat, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Kerala. जैसे इंडिया में गोल्ड प्राइसेस क्या है वो इंटरनेशनल भाव के हिसाब से चेंज होते रहते हैं, बट एक पहला स्टेट इंडिया का जिन्होंने क्या करा है, गोल्ड का प्राइस सेट कर दिया बैंक रेट पे। मतलब बाहर, अ, जो भी इंडिया में बैंक्स का इंटरेस्ट रेट चल रहा होगा, जिस रेट पे वो लोन दे रहे होंगे, उसी के अकॉर्डिंगली, अ, ये आपका गोल्ड का भी रेट फ्लक्चुएट होगा। ठीक है, तो अगर बैंक रेट कम होगा, बैंक रेट कब कम होगा, जब, अ, क्या कहते हैं आरबीआई अपना रेपो रेट कम करेगी। अगर आरबीआई रेपो रेट बढ़ाएगी तो बैंक का रेट बढ़ेगा, बैंक का रेट बढ़ेगा तो आपका गोल्ड का रेट बढ़ेगा। तो ये व्यवस्था कहाँ कर दी गई है, किस स्टेट में? बिल्कुल गुड बाय दुबे जी। तो ये किधर मिल व्यवस्था करी गई है सर? ये व्यवस्था करी गई है केरला में। केरला के लिए एक फैक्ट याद रखना, it is the top gold consuming state in the country. सबसे ज्यादा गोल्ड कंज्यूम कहाँ होता है इंडिया में? तो वो होता है सर आपका केरला में। ठीक है, question number 35, which of the following states has notified the Kaveri South Wildlife Sanctuary? ये कहाँ मिलेगी आपको Kaveri South Wildlife Sanctuary? Karnataka, Tamil Nadu, Kerala या फिर आंध्र प्रदेश? बताइए sir, Kaveri South Wildlife Sanctuary कहाँ मिलेगी? कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला या फिर आंध्र प्रदेश? अरे आपको नहीं कर रहा हूँ, दुबे जी का नेट पैक खत्म हो गया तो उन-, उनको कर रहा हूँ। Kaveri South Wildlife Sanctuary Tamil Nadu में मिलेगी। ठीक है, यहाँ पर आपको जाइंट स्क्वायरल, जाइंट स्क्वायरल भी मिल जाएगी, फॉन होन्ड, हॉर्न्ड एंटीलोप मिल जाएँगे, लेसर फिश ईगल मिल जाएगा। यहाँ पे कुछ ये स्पीशीज है कहाँ की? Kaveri South Wildlife Sanctuary. तो ये कहाँ पर मिलेगी? तमिलनाडु में मिलेगी। Question number 36, which of the following flowers has been used in the logo of India's G20 presidency, which was recently unveiled by Prime, Prime Minister Narendra Modi?
अभी जी ट्वेंटी ग्रुप के हम प्रेसिडेंट बन चुके हैं इसी दिसंबर फर्स्ट से, ठीक है। तो उसका हमने जो इंडिया की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी है उसका लोगो इंडिया ने बनाया है, ठीक है। तो वो लोगो में एक, अ, क्या कह रहे हैं, फूल है, एक फ्लावर है उस लोगो में, तो वो फ्लावर का नाम पूछना चाह रहे हैं। उस फ्लावर का नाम क्या है? रोज का फ्लावर बनाया लोगो पे, जैस्मिन का, मैरीगोल्ड का या फिर लोटस का। आज दिल नहीं लग रहा। हाँ, क्रिसमस अब आपके करीब आ गई ना। चलो ये लास्ट क्वेश्चन है बस, ठीक है। हाँ, तो जो लोगो है उसमें वो किसका है? वो है आपका लोटस, ठीक है, लोटस का। Lotus is a symbol of hope. और हमारा जो आइडिया रिफ्लेक्ट कराना था हमें वसुधैव कुटुंबकम, यानी the whole earth is a family. हमारी पुरानी हेरिटेज, आस्था, ये सब आपका इंटेलेक्चुअलिज्म, ये सब कौन शो करता है? लोटस फ्लावर। हमें, हम इसको नेशनल फ्लावर भी कह देते हैं, ठीक है। जी ट्वेंटी के बारे में कभी हम और आराम से बात करेंगे, इसको एक बार पढ़ लेना। ट्वेंटी कंट्री, ट्वेंटी मतलब नाइनटीन कंट्रीज हैं और एक यूरोपियन यूनियन, ये इतने इसके मेंबर हैं, ठीक है। तो ये हमारा जी ट्वेंटी का लोगो है, इसमें देखो ये लोटस मोदी जी ने बनवाया, ठीक है। चलो लास्ट क्वेश्चन है आज का। Recently 26 international Malabar naval exercise began in which of the following countries? Malabar देखो मैंने एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, दस बार पढ़ा है, ठीक है। मालाबार एक्सरसाइज कई बार आपकी न्यूज में आई है, तो जल्दी से पहले तो करेक्ट आंसर बताओ और फिर मेरे को ये बताओ मालाबार एक्सरसाइज में कौन-कौन सी कंट्रीज इन्वॉल्व है, ठीक है। मेरे को बताओ सर मालाबार एक्सरसाइज में कौन-कौन सी कंट्रीज इन्वॉल्व है। Australia, India, USA, Japan, good, very good, ठीक है। तो अभी ये एक्सरसाइज तो कहाँ पर हो रही है? जापान में हो रही है। 1992 में स्टार्ट हुई थी बिटवीन इंडिया एंड यूएस, फिर उसके बाद 2015 में जापान जुड़ गया, 2020 में ऑस्ट्रेलिया जुड़ गया। अब चार मेंबर हो गए, वही क्वाड मेंबर्स इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, Australia, US, India, US, Australia और जापान, ठीक है। ये चार कंट्रीज की मिला के ये पूरी एक्सरसाइज है। ऑल राइट सर, ठीक है जी। तो आज इतना ही रखेंगे, इसके आगे के क्वेश्चन फिर जब हम अगली क्लास स्टार्ट करेंगे तब करेंगे। तो आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं क्रिसमस की और न्यू ईयर की। Wish you a merry Christmas and happy new year. आपका वेकेशन स्टार्ट हो रहा है NORTHEAST PSC में 24 जनवरी से, और ये कब तक चलेगा? ये चलेगा सर आपका till sorry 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 24 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है और ये कब तक चलेगा? टिल सेकेंड ऑफ जनवरी, ठीक है। तो आई होप आपके जो भी पेंडिंग वर्क्स होंगे, है ना, अपना सेलिब्रेशन होगा, वो सब आप यहाँ पर कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है। अपनी पढ़ाई भी थोड़ी बहुत करते रहिएगा, खासतौर से ऐसा कुछ पेंडिंग काम जो रह गया हो, कुछ लेक्चर्स रह गए हो, कुछ कोई क्वेश्चंस प्रैक्टिस के रह गए हो, कुछ रिवीजन रह गया हो, तब वो कुछ पेंडिंग वर्क भी रह गया तो कोशिश करिए छुट्टियों में निपटा लेना, है ना। बाकी तो सर नो चिल, एंजॉय करिए, ठीक है। चलिए सर, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Till then good bye, have a nice day.